Hello friends, how are you all, कैसे हैं सभी? तो चलिए आज के EDITORIAL को डिस्कस कर लेते हैं जी। बहुत दिनों बाद क्लास हुई है, सॉरी फॉर that, मैं कहीं आउट स्टेशन चला गया था डियर। तो अभी हम इन क्लासेस को रिज्यूम करते हैं और लगातार आपको क्लासेस मिलेंगे फ्रेंड्स, ठीक है जी। और जो आज की क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं, जो आज का EDITORIAL रहेगा उससे रिलेटेड VOCABULARY सीखेंगे सारी, उससे रिलेटेड जो QUIZ रहेगा वो QUIZ करेंगे डियर, उसको ANALYSIS करेंगे EDITORIAL को कि क्या हमारे English के पर्सपेक्टिव से सीख सकते हैं हम लोग, और उसके अंदर जो भी ग्रामर के कंसेप्ट फॉलो हो सकते हैं, जो भी लर्नेबल है, मतलब एक तो ग्रामर जब सीखते हैं हम लोग उस टाइम सीखेंगे, और एक जो मिसलेनियस चीजें होती हैं जो आपको इसी चीज में समझनी पड़ेंगी, यूसेज के थ्रू समझनी पड़ेंगी, कंटेक्स्ट के थ्रू समझनी पड़ेंगी, वो सारी की सारी हम लोग इसी क्लास में सीखेंगे जी। और उसी EDITORIAL के बेस पे कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे ताकि आपकी कंप्रीहेंशन स्किल्स भी अच्छे तरीके से इंप्रूव हो जाए जी, ठीक है जी। जितने भी हम लोग ये वीडियोस बना रहे हैं डियर, ये आने वाले एग्जाम जो चाहे SSC का हो, चाहे Banking का हो, CDS का हो, NDA का हो या UPSC का हो, सबके लिए बेनिफिशियल रहने वाली है क्लासेज जी, ठीक है जी। अगर आप लोगों को मेरे एफर्ट्स अच्छे लगते हैं, आपको वीडियोस पसंद आती है तो please do subscribe and like and share जी, ठीक है। इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा ताकि मैं और कुछ आप लोगों के लिए बेटर प्रिपेयर कर पाऊँ फ्रेंड्स, ठीक है जी। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं फ्रेंड आज की क्लास का। सबसे पहले आज की क्लास की VOCABULARY सीखते हैं हम लोग। First word today we have is evoke. Word क्या है जी? इवोक। इवोक का मतलब होता है किसी चीज को मतलब, अ, अपने अंदर कहते हैं ना दिमाग में ले आना, उस चीज को प्रोड्यूस करने के सेंस में जो करते हैं इवोक, प्रोड्यूस। जैसे मान लो कई बार आप लोगों ने देखा हो मूवीज वगैरह होती हैं तो जो हीरो होता है वो विलेन को पीट रहा होता है, तभी विलेन एक <clears throat> सीन क्रिएट करता है वहां पे और वो उसकी मम्मी को बंदी बना के वहां पे खड़े कर देता है जी। तो उस टाइम पे जो मन, उसकी मम्मी को बंदी बना के खड़ा किया तो उसके हीरो के माइंड में जो भी इमोशंस आएंगे उनको इवोक किया गया जी। क्या किया गया? इवोक। तो उनको बोलते हैं इवोक करना जी, ठीक है। Bring and call to mind, invoke करना भी बोलते हैं, give rise to, bring forth, bring forth मतलब सामने लेके आना जी, इंड्यूस करना उसको, एक्सप्रेस करना, इको करना। इको करने का मतलब होगा उसको प्रोड्यूस करने की सेंस में जी, ठीक। अच्छा वर्ड है इवोक, ध्यान रखना आप लोग। वो next word we have is patriot. Patriot का मतलब होता है जो राष्ट्रवादी होता है जी, नेशनलिस्ट या फ्लैग वीवर बोल पाएंगे जी, ठीक है जी। लेबल का मतलब होता है उस चीज के बारे में नेम देना, उसको क्या देना, नेम। जैसे कई बार आपने देखा होगा कि जो शर्ट्स लेके आते हैं, कुछ आइटम्स लेके आते हैं, कुछ प्रोडक्ट लेके आते हैं, उन पर लेबल लगा होता है। लेबल का मतलब टैग, नेम, आइडेंटिफिकेशन, डिस्क्रिप्शन उसका। वेपनाइज वर्ड है वेपनाइज, देखो वर्ड के पीछे क्या आ गया, I S E, और एक वर्ब के तरीके से काम करेगा फ्रेंड्स ये। अगर किसी वर्ड के पीछे I S E या आई जेड ई आ जाए, इसका मतलब समझ लेना वो वर्ब बनेगी जी।
ठीक है जी, बहुत सारे ऐसे वर्ड्स है। तो वेपनाइज का मतलब किसी तरीके, किसी भी चीज को वेपन की तरह यूज करना, वो वेपनाइज होता है फ्रेंड्स, ठीक है जी। Next word we have is hype. Hype का मतलब क्या होता है? प्रोपेगेंडा करना, पब्लिसिटी क्रिएट कर देना, बिल्डअप क्रिएट कर देना, वो होता है हाइप क्रिएट कर देना जी, ठीक है जी। डिस्कार्ड का मतलब छोड़ देना होता है, एक्सक्लूड करना, उसको ड्रॉप करना, अबेंडन करना, forgo, get rid of. Abandon और फोरगो दोनों अच्छे वर्ड हैं जी, ठीक है, ध्यान रखना इसका जी। छोड़ देना मीनिंग होता है, डिस्कार्ड कर देना जी, ठीक है जी। Word we have is harmony. Word क्या है जी? हार्मनी। हार्मनी का मतलब होता है नाउन, एक नाउन के तरीके से काम करता है। हार्मनी का मतलब पीस होता है जी, एग्रीमेंट में जी, unity, solidarity, cooperation, agreement, concord, ये सारे सिनोनिम क्या हो जाएंगे डियर? हार्मनी के जी, ठीक है जी। इम्पोजिशन, वर्ड क्या है जी? इम्पोजिशन। इम्पोजिशन जो वर्ड बना है दोस्तों वो इम्पोज से बना है जी, इसे इम्पोज, इम्पोज का मतलब उसके ऊपर एनफोर्स करना, फोर्स करके कुछ लागू कर देना, और इम्पोजिशन का मतलब ही होता है एनफोर्समेंट, इंप्लीमेंटेशन, ठीक है जी, इंट्रोडक्शन या एप्लीकेशन, मतलब कुछ चीज लागू कर देना जी, ठीक है जी। डिग्निटी क्या होता है? अपनी प्राइड होती है, ठीक है, अपनी इज्जत होती है, मोरल डेलिकेसी, फीलिंग्स होती है, अपनी मजेस्टी होती है, ठीक है जी, किसी की अपनी फीलिंग्स होती है, वो डिग्निटी होती है बंदे की जी। गो बियॉन्ड एक फ्रेजल वर्ब होती है डियर। गो बियॉन्ड का मतलब होता है किसी चीज से ज्यादा, किसी चीज की लिमिट से आगे बढ़ जाना, वो तो गो बियॉन्ड जी। Be more than something, to do more than something, to do more than what is needed, मतलब जो चीज जरूरत है उससे ज्यादा कर देना, लिमिट से परे चले जाना, वो तो गो बियॉन्ड होना चाहिए। In that sense, in that sense का मतलब होगा किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में जी, बाय पर्टिकुलर अंडरस्टैंडिंग और स्टेटमेंट और सिचुएशन जी, ठीक है। इन दैट सेंस का मतलब उसी सेंस में, उसी सेंस का मतलब उसी सिचुएशन में जी, ठीक है जी। लेबर, एक तो लेबर होता है नाउन, नाउन का मतलब जो होता है लेबर का मतलब होता है काम करने वाले, और एक लेबर वर्ब भी होता है डियर हमारा, और वे वर्ब जब ये होगा वर्ड, इसका मतलब होता है वर्क हार्ड करना, ट्राई हार्ड करना, वर्क हार्ड, स्ट्रगल करना, मेक एवरी एफर्ट करना, वो तो लेबर करना जी, ठीक है जी। जैसे जो एक फीमेल होती है, ये वर्ड ध्यान रखना आप लोग, जो फीमेल होती है ना, जब वो बच्चे को जन्म देती है तो लेबर करती है। कई बार ये वर्ड आ चुका है फिल इन द ब्लैंक्स में भी और क्लोज टेस्ट में भी आ चुका है। तो फीमेल जब अपने बच्चे को जन्म देती है तो वो लेबर करती है, लेबर का मतलब मेक एवरी एफर्ट जी, ठीक है जी। तो सेंस में लेबर वर्ड यूज होगा वहां पे, ठीक है जी। टीज आउट एक फ्रेजल वर्ब होती है डियर। टीज आउट का मतलब होता है किसी भी इररिलेवेंट इंफॉर्मेशन या उस चीज को हासिल करने के लिए टाइम वेस्ट करते रहना जी, ठीक है। मतलब उस चीज को पाने की पूरी कोशिश कर रहे हो आप लोग, लेकिन आपका टाइम वेस्ट हो रहा है जी, क्योंकि आपको मिलनी नहीं वो, ऑब्वियस सी बात है डियर, ठीक है जी। To waste time trying to find out irrelevant information or the meaning of something, particularly when it, that is complex, complicated, tough or difficult. कोई भी डिफिकल्ट कॉम्प्लिकेटेड चीज को आप डिड्यूस करने, उसको सोल्व करने के लिए लगे हो और आपका टाइम वेस्ट हो रहा है ना आपसे सोल्व हो रही, उस चीज को रेफर करने के लिए कहते हैं टीज आउट। अच्छा वर्ड ध्यान रखना दोस्तों, आने के बड़े चांसेस रहते हैं इसके, टीज आउट जी, ठीक है जी। नेक्स्ट देखते हैं what we have is expense. Expense आपने देखा एक्सपेंडिचर में खर्चा होता है, एक एक्सपेंस का मतलब एक्सपेंड करना भी होता है डियर।
क्या होता है जी? एक्सपेंड करना जी, ठीक है जी। एरिया, ट्रैक्ट, रीजन, स्वेथ, स्वेथ अच्छा वर्ड है डियर। स्वेथ का मतलब होता है बढ़ना, इंक्रीज करने की सेंस में जी, ध्यान रखना इस वर्ड को, ठीक है जी। होस्ट, होस्ट का मतलब होता है कोई चीज को प्रेजेंट करना, कोई चीज को दिखाने वाला जी, ठीक है जी, वो होस्ट होता है जी। एथनिक, एथनिक का मतलब होता है कि किसी भी कल्चरल से, किसी कल्चर से, किसी फोल्क से रिलेटेड रहना, वो होता है एथनिक। सांप्रदायिक आपने सुना होगा वर्ड एक, वो एथनिक होता है डियर, ठीक है जी। Related to a population, sub group, cultural, national, traditional folk with a common national cultural tradition, मतलब जिन बंदों का, जिन ग्रुप का एक कल्चरल ट्रेडिशन सेम हो, उनको बोल पाएंगे एथनिक ग्रुप है जी, ठीक है जी। Word we have millennia, millennia एक नाउन के तरीके से होता है। मिलेनिया का मतलब होता है period of thousand years, a period of thousand years, ठीक है जी। और बाकी मिलेनिया जो होता है वो प्लूरल होता है मिलेनियम का जी। ये अच्छे वर्ड है, नाउन, इरेगुलर नाउन होते हैं, ये ध्यान रखना आप लोग। क्रॉस करंट अच्छा वर्ड है। क्रॉस करंट पहली बात तो एक नाउन के तरीके से काम करता है जी। क्या करता है? एक नाउन के तरीके से। क्रॉस करंट का मतलब हो जैसे क्रॉस करना ऐसे, और क्रॉस करने का मतलब होगा कि दो कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन या दो कॉन्फ्लिक्टिंग प्रोसेस को एक साथ यूज करना जी। कॉन्फ्लिक्टिंग टेंडेंसी होना, कॉन्फ्लिक्टिंग प्रोसेस होना, दोनों एक दूसरे के अपोजिशन में कोई चीज है तो उसको भी बोल पाए क्रॉस करंट होगा डियर वहां पे। तो इस सेंस में यूज करते हैं क्रॉस करंट जी। Serve no purpose, serve no purpose का मतलब होता है कोई स्पेसिफिक यूज ना होना चाहिए, कोई फायदा ना होना, वो होता है सर्व नो पर्पज होता है डियर। फ्लैश पॉइंट, फ्लैश पॉइंट कई बार रिपीट हो चुका वर्ड, ये वाला अच्छा वर्ड ध्यान रखना, इसको स्टार मार्क कर सकते हो डियर। फ्लैश पॉइंट का मतलब होता है ऐसी कोई भी सिचुएशन जहां से दिक्कतें पैदा हो सकती हैं, उसको बोलते हैं flash point dear. A situation where sudden problems could happen, ठीक है जी। Word we have is farcical, क्या वर्ड है जी? फार्सिकल। फार्सिकल अच्छा वर्ड है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है जी, मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, स्टार मार्क कर लेना। फार्सिकल का मतलब होता है फार्स। देखो वर्ड क्या है? फार्स, ये वर्ड कई बार आ चुका है, फार्स। फार्स का मतलब होता है कि जो बेतुका हो, स्ट्रेंज हो, क्या हो? स्ट्रेंज हो। फार्सिकल का क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया, मतलब लाफेबल, अब्सर्ड, प्रिपोस्टरस, रिडिकुलस, ये सारे वर्ड क्या हो जाएंगे फार्सिकल के, मतलब बेतुका, अजीब सा टाइप का जी, ठीक है, मतलब मजाकिया, उसमें हंसने लायक ऐसी कोई चीज को बोल पाएंगे फार्सिकल जी, ठीक है जी। तो रिडिकुलस अच्छा वर्ड है, प्रिपोस्टरस अच्छा वर्ड है, अब्सर्ड भी अच्छा वर्ड है, ये तीनों वर्ड ध्यान रखना जी, ठीक है जी। हबब, हबब हम कई बार आज को, हबब का मतलब होता है कि कई जगह कोई कंफ्यूजन होना, कई जगह हल्ला हु कटना जी, ठीक है, नॉइजी इन्वायरमेंट होना, वो होता है हबब होना फ्रेंड्स। कोमोशन कोई बोल पाएंगे, क्लैमर, कंफ्यूजन, कियोस, ये सारे हमारे किसके सिनोनिम हो जाएंगे? हबब के जी। कोमोशन और क्लैमर अच्छे वर्ड है जी, ठीक है। होइस्ट, होइस्ट का मतलब उठाना होता है, राइज करना, लिफ्ट करना, एलिवेट करना। जनरली ये फ्लैग के साथ होता है, फ्लैग को होइस्ट किया गया जी, ठीक है जी।
डिसिपेट, डिसिपेट का मतलब खत्म करना, डिसअपियर होना, वेनिश करना, डिसइंटीग्रेट करना, डिजोल्व, स्कैटर करना, अच्छा वर्ड है। रिसीड का मतलब भी कम होना जी, रिसीड का कम होना, डिक्रीज होना, ड्विंडल धीरे धीरे खत्म होने की कगार पे चले जाना, वो तो रिसीड होना चाहिए, ठीक है। अच्छे वर्ड है इस आज वाले editorial के डियर, ठीक है, सभी के सभी इंपॉर्टेंट वर्ड ध्यान रखना। नी जर्क, नी जर्क भी कई बार बहुत बार रिपीट हो चुका डियर, अच्छा वर्ड है। नी जर्क का मतलब होता है डियर जो अनप्रिपेयर्ड हो, अनप्लान्ड हो जी, आपने सोचा ही नहीं था, आप आपके बिना सोचे वो काम हो गया, वो नी जर्क होता है जी, ठीक है जी। ऑटोमेटिक होना, इन इंस्टिंक्टिव होना, इनवॉलेंट्री होना, मैकेनिक होना डियर, मैकेनिकल होना, स्पॉन्टेनियस अपने आप हो जाना, अनकॉन्शियस तरीके से हो जाना, अनथिंकिंग, अनइंटेंशनल, अनप्लान्ड, अनप्रिपेयर्ड, अच्छा वर्ड है नी जर्क। नी जर्क का मतलब एक किस्म से झटका लग गया आपको, झटका लगने का मतलब होगा बता के झटका नहीं लगेगा, वो अनप्लान्ड तरीके से लगेगा जी, ठीक है जी। इन्फ्लुएंस अच्छा वर्ड है, इन्फ्लुएंस का मतलब किसी चीज को अफेक्ट करना जी। फार फ्रॉम, फार फ्रॉम का मतलब होता है दूर नहीं है, पास में ही है, not at all. Soft power, soft power एक हमारा नाउन है और एक आगे हार्ड पावर भी है, ध्यान रखना, ठीक है। सॉफ्ट पावर का मतलब होता है किसी, soft power is convincing and effective power deriving from attraction and imitation are be based on tangible resources as culture, ideology and institution. कहने का मतलब है सॉफ्ट पावर वो पावर होती है जिससे आप लोग कोई किसी बंदे को कन्विंस कर पाओगे, अपनी पावर को दिखा पाओगे कि वो आपकी तरफ अट्रैक्ट हो, ठीक है जी। किस तरीके से? नॉन फिजिकल रिसोर्सेज के तरीके से। जैसे कई बार आपने देखा होगा कि भाषण ऐसे हो जाते हैं कि वो आपको इमोशनल होने पर मजबूर कर देते हैं, तो वो सॉफ्ट पावर होती है डियर, क्या होती है? सॉफ्ट पावर जी, ठीक है जी। लेकिन हार्ड पावर क्या होगी? हार्ड पावर का मतलब टेंजिबल चीजें, टेंजिबल का मतलब हो गया <clears throat> जो फिजिकल चीजें हैं उनसे आपके इमोशनल को क्या दिखाया जाएगा, भड़काया जाएगा जी, ठीक है। Hard power is coercive power, coercive का मतलब होगा कि आपको स्ट्रेस देने वाले पावर है, executive through military threats, economic incentives and based on tangible resources as army and economic strength. Hard power का मतलब फिजिकल चीजों को यूज किया जाए इमोशन के लिए, और सॉफ्ट पावर का मतलब नॉन फिजिकल चीजों को यूज किया जाए जी, ठीक है जी। कॉन्स्टिट्यूएंसीज, कॉन्स्टिट्यूएंसीज का मतलब होता है पॉलिटिकल शेयर्ड ओपिनियन जी, जहाँ पे लोग अपने ओपिनियन को शेयर करते हैं उस जगह के उस ग्रुप को बोल पाएंगे कॉन्स्टिट्यूएंसीज जी, ठीक है जी। अच्छा वर्ड है। डेजिस्ट फ्रॉम, डेजिस्ट फ्रॉम का मतलब होता है उससे बच के रहना, उससे हट के रहना, refrain from, stop oneself, abstain करना, होल्ड बैक करना। अब्सटेन अच्छा वर्ड है डियर, रिफ्रेन अच्छा वर्ड है और डेजिस्ट अच्छा वर्ड, तीनों के बाद फ्रॉम लगेगा, बात ध्यान रखना बस। चाहे वर्ड अब्सटेन लिखा है, चाहे वर्ड रिफ्रेन लिखा है, चाहे वर्ड डेजिस्ट लिखा है जी, मीनिंग दोनों तीनों सेम ही है, उसी से क्या है हट के रहना, इन तीनों के बाद फ्रॉम लगेगा जी, ठीक है जी। एज आउट, एज आउट का मतलब क्या होता है, साइड कर देना जी, बंद कर देना, बीट कर देना, डिफीट कर देना। आउट do, out do का मतलब भी क्या होता है, उस चीज को पार पा लेना, उसके ऊपर विजय पा लेना, रिमूव कर देना, एक्सटिंग्विश करना जी। जक्स्टापोजिशन, जक्स्टापोजिशन का मतलब होता है साथ में रखना जी। जैसे मान लो अगर एक एप्पल यहाँ पे रखा है और एक यहाँ पे बनाना रख दिया जी, इसका मतलब दोनों की जो पोजीशन है जक्स्टापोज में है जी, साथ साथ में है जी, ठीक है। जक्स्टापोजिशन का मतलब कंपैरिजन, कॉन्ट्रास्ट, क्लोजनेस। परस्यूट का मतलब होता है उस चीज के लिए सर्च जारी करना, क्वेस्ट फॉर, सर्च फॉर, ठीक है, उसका पीछा करना, फॉलो करना, वो होता है परस्यूट करना जी, ठीक है जी। तो आज के EDITORIAL के हम लोगों ने सभी VOCABULARY सीख ली है। आई होप कि आपको चीजें वर्ड याद हो भी गए होंगे। तो इन्हीं वर्ड्स के ऊपर एक हम लोग अब क्या करने वाले हैं, एक करने वाले फ्रेंड्स QUIZ, जो इन्हीं वर्ड से रिलेटेड रहेगा। और वो जो QUIZ होगा डियर, वो उसके कंटेक्स्ट के अकॉर्डिंग होगा डियर, प्रत्येक वर्ड के जी। जैसे मान लो हम लोगों ने कोई वर्ड सीखा, प्राइमेसी सीखा हम लोगों ने, ठीक है, हम लोगों ने परस्यूट वर्ड सीखा। परस्यूट का मतलब आपको बताना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू दी पैसेज, कि पैसेज में परस्यूट का किस तरीके से यूज हुआ है जी, ठीक है। क्योंकि लिटरल मीनिंग तो मैंने बता दिया आपको, लेकिन कई बार फिगरेटिवली यूज हो जाता है कई बार वर्ड्स का, तो आपको वो भी ध्यान में होना चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है जी। अब कहोगे कि सर आपने तो वो पैसेज दिखाया ही नहीं, तो मैंने कहा कि आप लोगों को ये जो पीडीएफ्स होती हैं डियर इसकी, वो आपको मेरे Telegram channel English with NVN पे मिल जाएगी जी। जो इसके सब डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप का, जो वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए। डेली इसकी द, the Hindu जो VOCABULARY होती है, EDITORIAL होता है, जो इसके क्वेश्चंस होते हैं, इसकी पीडीएफ डेली अपलोड होती है फ्रेंड्स। वहाँ से पहले वहाँ से एक बार पढ़ लेना, उसके बाद इसको आप वीडियो देखोगे तो आपको बहुत बहुत फायदा होने वाला है जी, ठीक है जी। तो हम QUIZ की तरफ बढ़ रहे हैं, आपको पाँच सेकंड मिलेंगे फ्रेंड्स किसी भी वर्ड को देखकर उसका आंसर करने के लिए, ठीक है जी। First word you have is word है what's the synonym of primacy. Primacy आप लोगों ने वर्ड सुना होगा डियर, यस बताइए, आप लोगों ने वर्ड सुना होगा, प्रायोरिटी वर्ड सुना होगा डियर, कि प्रायोरिटी होता कुछ, ठीक है, उसी से रिलेटेड सारा वर्ड है डियर। वर्ड क्या हमारे पास, प्राइमेसी। प्राइमेसी का पैट्रियोटिज्म का मतलब राष्ट्रवादी होता नहीं होगा डियर। प्रायोरिटी का मतलब किसी भी चीज को पहले काम पे रखना ही हो सकता है हमारा। पैराडॉक्स, पैराडॉक्स का मतलब होता है दो चीजें अपोजिट चीजें साथ में हो जी, अपोजिट चीजें साथ में हो जी। प्रोपेगेंडा का मतलब क्या होता है, कोई हाइप क्रिएट कर देना जी। आंसर क्या बनेगा डियर, प्रायोरिटी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, which were the synonym for evoke. Evoke का सिनोनिम बताना फ्रेंड्स आप लोगों को। यस।
इवोक का मतलब क्या होता है? माइंड में कुछ लेके आना जी, क्या लेके आना? माइंड में कुछ लेके आना। सप्रेस का मतलब दबाना होता है डियर, आंसर नहीं होगा। इन्वोक हो सकता है हमारा आंसर। डिक्लाइन का कम होना। कंफर्म का मतलब ओबे करना होता है डियर। कंफर्म है डियर, कंफर्म नहीं है, और कंफर्म के बाद टू होता है डियर, ये ध्यान रखोगे आप लोग। आंसर क्या बनेगा डियर? बी वाला। अच्छा इजी वर्ड था। पैट्रियट बहुत इजी वर्ड है यार। ऑप्टिमिस्ट का मतलब आशावादी होता है, पेसिमिस्ट का मतलब निराशावादी होता है, इंटरनेशनलिस्ट का मतलब जो अंतर्राष्ट्रीय चीजों पे डील करने वाला बंदा हो गया, नेशनलिस्ट का मतलब राष्ट्रवादी। आंसर क्या बनेगा डियर? राष्ट्रवादी बनेगा। ठीक है जी। What does decade mean? Decade का मतलब क्या होता है? दस सालों का। दस साल देख लो कहाँ पे, यस। लेबल का मतलब क्या होगा डियर? लेबल हम लोगों ने सीखा था, यस। लेबल का बताइए। देखो लेबल का मतलब होगा हम लोगों को किसी को टैग देना, सीखा था, टैग देना है, नेम देना उसको, ठीक है जी। अब हमारे पास रिटेन है, रिटेन का मतलब रखना, उस चीज को रखना नहीं है भाई, नेम देना हम लोगों को, आंसर नहीं बनेगा। डिस्गाइज का मतलब क्या होता है? छुपे होना, हिडन होना। डिस्गाइज का मतलब हिडन होना डियर, आंसर ये नहीं बनेगा। इरेज का मतलब रिमूव कर देना उस चीज को, ये भी आंसर नहीं बनेगा डियर। स्टिग्मेटाइज, स्टिग्मेटाइज का मतलब होता है डियर किसी चीज को टैग करना, उस चीज को नाम देना। स्टिग्मा सुना होगा आप लोगों ने, स्टिग्मा। स्टिग्मा का मतलब होता है उस चीज को रेफर करना, लिंक करना, इंडिकेट करने की सेंस में होता है डियर ये, ठीक है जी। आंसर क्या बनेगा? स्टिग्मेटाइज। ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉन्स्टिट्यूट। वर्ड्स इजी है डियर, लेकिन आपको कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग बताना पड़ेगा। कॉन्स्टिट्यूट का मीनिंग क्या होगा जी? वायलेट का मतलब भंग करना नहीं होगा डियर। कॉम्प्राइज का मतलब मिलकर बने होना आंसर हो सकता है हमारा। डिजोल्व का मतलब उस चीज को साइड कर देना नहीं होगा। कंफ्यूज भी नहीं होगा। आंसर क्या बनेगा dear? Compromise, sorry comprise, sorry, ठीक है जी। कंप्राइज के बाद जनरली क्या लगता है डियर? ऑफ लगता है, लेकिन कब लगेगा? जब ये हमारा पैसिव वॉइस में होगा, ये बात ध्यान रखना जी, बस ये बात ध्यान रखना। अगर एक्टिव वॉइस में तो ऑफ नहीं लगेगा, अगर पैसिव वॉइस में तो ऑफ लगेगा जी। What is a synonym for campaign? Campaign का सिनोनिम बताना आप लोगों को डियर। देखो कैंपेन का इलेक्शन भी आ गया। कैंपेन का मैंने बताया था, कैंपेन का मतलब तो हाइप क्रिएट कर देना, कोई कियोस्क क्रिएट कर देना जी, ठीक है, वो होता है हमारा कैंपेन। बैटल नहीं होता, इलेक्शन नहीं होता, मूवमेंट हो जाएगा। मूवमेंट का मतलब क्या होता है? कैंपेन टाइप में जी। कॉन्सर्ट तो हमारी एक ग्रुप की मतलब कोई मीटिंग वगैरह, कोई किसी कहीं पे कुछ सेमिनार टाइप में होता है कंसर्ट डियर। आंसर ये नहीं बनेगा, आंसर बनेगा मूवमेंट यहाँ पे, ठीक है जी। नेक्स्ट वर्ड है डिस्कार्ड। डिस्कार्ड मतलब छोड़ देना, छोड़ देने के लिए देखो एक्सक्लूड करना चाहिए। रिप्लेनिश हमारा क्या होता है? उस चीज को रखना चाहिए, उस चीज को बनाए रखना चाहिए। चेरिश का मतलब उसको एंजॉय करना, ठीक है। आंसर क्या बनेगा? एक्सक्लूड करना चाहिए।
What is a synonym for harmony? एक ही वर्ड है डियर। डिस्कॉर्ड, डिस्कॉर्ड का मतलब झगड़ा होता है, बैटल होता है, फाइट होता है डियर इसका तो, ठीक है जी। एग्रीमेंट आंसर बन जाए। कियोस हमारा क्या होता है, कंफ्यूजन टाइप में, आइसोलेशन का अकेले रहने की सेंस में, ठीक है जी। Last word we have identity. Identity का मीनिंग बताना आप लोगों को जी। <clears throat> रिकॉग्निशन जो वर्ड होता है ना डियर, रिकॉग्निशन का मतलब उस चीज का अंडरस्टैंडिंग होना। अच्छा वर्ड है डियर ये, मतलब वर्ड तो इजी है ही है, लेकिन ऑप्शन अच्छे हैं, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग का मतलब है उस चीज का रिकॉग्निशन आपके पास है जी, आप जानते हो उसके बारे में जी, ठीक है। और जो आइडेंटिटी होता है वो देखते हैं हम लोगों को। प्रिविलेज का मतलब क्या होता है, कोई राइट होना आपका, <clears throat> कोई अधिकार होना। करेक्टर, एक्सरसाइज, एक्सरसाइज आंसर नहीं बनेगा, आंसर बनेगा हमारा करेक्टर। करेक्टर क्यों बनेगा? किसी का करेक्टर होना और किसी का आइडेंटिटी होना एक ही बात होती है, ठीक है जी। आंसर क्या बनेगा, चलिए सी वाला बनेगा जी। अच्छा वर्ड है डियर, बहुत सारे बच्चों ने ए लगाया हुआ है इसका, तो ए का मतलब अंडरस्टैंडिंग होता है, नॉलेज होना डियर, ठीक है जी, नॉलेज होना चाहिए, ठीक है जी। चलिए तो हम आज के EDITORIAL को डिस्कस कर लेते हैं कि किस चीज के बारे में EDITORIAL था और उससे रिलेटेड जो ग्रामर के कंसेप्ट रहेंगे वो सीखेंगे हम लोग इस वीडियो के अंदर। The article we are going to discuss today is India that is Bharat. India जो भारत है ऑन नेम गेम, एक नेम गेम के ऊपर बात चल रही पूरे आर्टिकल में कि नाम बदल रहे हैं या ना बदलें। भारत जो है वो हमारी धरोहर है, वो जितने भी हमारी कल्चरल, जितने भी हमारे वेद पुराण है, जितनी हमारी हिस्टोरिकल बुक्स हैं, उन सभी में भारत जिक्र हुआ, इंडिया कहीं पे नहीं है। तो इंडिया का नाम भारत रखने की ट्राई की जा रही है, उस चीज को स्ट्रेस किया जा रहा है, एम्फेसाइज किया जा रहा है कि भारत नाम रखना चाहिए। इस चीज के ऊपर पूरा आर्टिकल है, देखते हैं क्या आर्टिकल में बताया गया dear. There is no need for one name to be given primacy over the other, मतलब कोई जरूरत नहीं है कि एक नाम को प्रायोरिटी दी जाए दूसरे के ऊपर जी, कि इंडिया को छोड़कर भारत को दिया जाए या भारत को छोड़कर इंडिया को दी जाए, ऐसी किसी भी चीज की जरूरत नहीं है। ये ये पूरे आर्टिकल का सार है डियर, ठीक है, ये ब्रीफ है जी। <clears throat> सॉरी, ये है ब्रीफ, ठीक है। जैसे मैं थोड़ा बता भी देता हूँ आप लोगों को, ये जो ब्लू लेटर्स में लिखा होता नहीं होता टाइटल, यही होता टाइटल टोटली आर्टिकल का। और जो ये बोल्ड, ब्लैक बोल्ड कर रखा डियर, ये होता ब्रीफ, उसका सार होता है डियर कि इन चाहे एक लाइन में पूरा बता दिया कि क्या इस आर्टिकल में बात की गई है जी। इसमें बताया गया कि there is no need for one name to be given primacy over the other. इसमें बताया गया कि एक नाम को दूसरे नाम के ऊपर प्रायोरिटी रखने की जरूरत नहीं है डियर। तो टोटली आर्टिकल में बताया गया हो कि इंडिया क्या है, भारत क्या है, भारत क्यों रखना चाहिए, क्यों नहीं रखना चाहिए और बाद में क्या जरूरत है जी। ये पूरे आर्टिकल का ब्रीफ हो सकता है, इस लाइन के बेस में हम लोग अंदाजा लगा सकते हैं जी, ठीक है जी। तो चलिए आर्टिकल को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। India and Bharat have both evoked the same emotion among patriots for decades. Evoke का मतलब क्या होता है, उस चीज में इंड्यूस करना, लेके आना, कि इंडिया और भारत दोनों ने है ना सेम इमोशन इवोक किए हैं, लाए हैं किन के अंदर, अपने राष्ट्रवादी राष्ट्रीय प्रिय लोगों के अंदर फॉर डिकेड, दशकों से, वो दशकों से ऐसा हुआ है कि इंडिया और भारत दोनों ने सेम इमोशन इन्वोक किए हैं जी, ठीक है। But these labels of pride, जो, जो ये लेबल है, जो नेम है, ये जो प्राइड के गर्व के जो नाम है, ये हैव नाउ बीन वेपनाइज, इनको वेपन के तरीके से यूज किया जा रहा है for narrow political end. Narrow का मतलब होता है बीच वाला, बिल्कुल। पॉलिटिकल एंड का मतलब क्या, पॉलिटिसाइज कर दिया गया है इसको, पॉलिटी, इसके ऊपर पॉलिटी खेली जा रही है जी, ठीक है जी। इसके ऊपर क्या है, पॉलिटी अपने वोटों का चक्कर लेकर कुछ ना कुछ किया जा रहा है फ्रेंड्स। नैरो पॉलिटिकल एंड का मतलब होगा कि अपने फायदे के लिए, नैरो का मतलब अपने फायदे के लिए यहाँ पे, ठीक है जी। The Bharatiya Janata Party government at the center had decided to use Bharat instead of India in some official communication and documents. तो बीजेपी है, उसने जो सेंटर में काम कर रही है, इंडिया सेंटर सरकार इसकी, उसने डिसाइड किया कि वो भारत को यूज करेगी इंडिया के अलावा कई ऑफिशियल कम्युनिकेशन में और डॉक्यूमेंट्स में, ठीक है, यूज करने के उन्होंने डिसाइड किया है। अ प्रैक्टिस, वो practice that is representative say will now expand, ये जो प्रैक्टिस है जो आगे एक्सपेंड करेगी, कि शुरू में थोड़े छोटे लेवल पे करेंगे, फिर हम बड़े लेवल पे एक्सपेंड करेंगे जिसको, ठीक है जी। India that is Bharat is how the constitution of India names the country. India जो कि भारत है, ये जो हो कॉन्स्टिट्यूशन इसको इस तरीके से नाम देता है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन ही कहता है कि इंडिया जो एक भारत है, मतलब इंडिया कहीं पे जिक्र नहीं है इस कॉन्स्टिट्यूशन में, बल्कि भारत का जिक्र है जी, ठीक है। And the use of one और the other has been largely contextual all this while. कहने का मतलब होगा कि जब हम एक या किसी दूसरे का यूज करते हैं तो वो हैज बीन लार्जली कंटेक्सुअल है। कॉन्टेक्चुअल का मतलब किसी अलग कंटेक्स्ट में यूज करते हैं। इंडिया को यूज किया जाता है क्योंकि अंग्रेजों ने नाम दिया है जी, और भारत क्यों जाता है क्योंकि हमारे जो हिस्टोरिकल बुक्स में भारत दिखा है, हिंद, ठीक है जी, सिंध प्रांत हमारा, भारत नाम दे रखा डियर इसका जी। तो ये अलग अलग कंटेक्स्ट में यूज होने वाले दोनों नाम है जी, ठीक है जी। The culture echoes of Bharat have never been doubt and the current hype around it is more about a campaign to discard the use of India. ये कह रहा है कि जो कल्चरल इकोज हैं, जो कल्चरल जो आ, मतलब हमारी जो सांस्कृतिक जो चीजें हैं, जो आवाजें हैं, आवाजें का मतलब इकोज का मतलब जो हमारी चीजें सामने आ रही हैं जी, जो अभी तक हुआ है, जो हमारे हिस्ट्री में हुआ है, जो हमारे वेद पुराण में डियर, जो कल्चरल इकोज हैं ऑफ भारत, भारत की हैव नेवर बीन इन डाउट, वो डाउट में नहीं है कि ऐसा नहीं है कि हम भारत को मतलब कम तवज्जो दे रहे हैं जी। And the current hype around it, और जो भी करंट हाइप जो कैंपेन चल रहा है इसके आस, इसके around is more about a campaign, ये कैंपेन के तरीके से हो गया है, क्या करने के लिए कि इंडिया को यूज बंद करना है जी हम लोगों को, मतलब भारत की तवज्जो ज्यादा हो गई है इंडिया के कंपैरिजन में जी, ठीक है जी। वो क्यों हुई आगे बताएंगे डियर। अब हमें सीखना है कि जो हम लोगों ने रेड कर रखा है वर्ड्स को क्या है डियर, ठीक है। पहली बात तो यहाँ पे नेवर यूज हुआ है जी, ठीक है, समझना एक बात को। स्क्रीन दूसरी ले लेते हैं डियर।
यस, कलर भी दूसरा ले लेते हैं फिर तो। यस, हमें सीखना नेवर। पहली बात तो नेवर समझना कि होता क्या है जी। नेवर पहली बात तो इंडेफिनिट टेंस में आता है, जो फैक्ट को दिखाएगा जी, ठीक है जी। लेकिन नेवर को हम यूज कर लेते हैं परफेक्ट टेंस में जी, प्रेजेंट की बात कर रहा हूँ जनरली डियर, ठीक है। और परफेक्ट का मतलब होगा इसका पास्ट प्लस में प्रेजेंट। अब कैसे मीनिंग निकालेंगे, जैसे, जैसे मैंने एक सेंटेंस लिखा, I never go to the market, मान एक सेंटेंस मैंने लिखा डियर, ठीक है। अब इसका मीनिंग क्या निकालोगे, क्योंकि पहली बात तो टेंस वर्ब हमारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई है, फर्स्ट फॉर्म का मतलब टेंस इंडेफिनिट है, इंडेफिनिट का मतलब ये हमारी हैबिट है कि मैं कभी नहीं जाता जी, मैं गया मतलब, मतलब मैं गया ही नहीं कभी तक, ना गया ना जाऊंगा जी, I never go, ठीक है, मेरी हैबिट को दिखा रहा है ये। एक मैंने सेंटेंस लिखा, I have never gone to the market. अब यहाँ पे क्या, क्या मीनिंग होगा सेंटेंस का जी? पहली बात तो है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गई, है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का मतलब टेंस कौन सा होगा डियर, ये परफेक्ट टेंस होगा जी यहाँ पे जी, ठीक है। अब यहाँ पे नेवर वर्ड यूज किया आप लोगों ने जी। नेवर का मतलब हो गया जब प्रेजेंट परफेक्ट में या परफेक्ट टेंस में आएगा तो पास्ट प्लस प्रेजेंट, इसका मतलब ये ना तो पास्ट में गया है और ना ही प्रेजेंट में गया है, फ्यूचर में जा सकता है जी, कि मैं अभी तक कभी भी मार्केट नहीं गया हूं, इसका मतलब ये है। और इसका मतलब ये है कि मैं कभी जाता ही नहीं, मेरी हैबिट है, ये इंटेंशनल है और ये शायद अनइंटेंशनल की सेंस दे रहा है डियर, ठीक है। समझ में आ गया आप लोगों को। अब एक सेंटेंस लिखा हम लोगों ने, नेवर हो गया। अब नेवर के साथ कभी कई बार हम लोग बिफोर वर्ड यूज कर लेते हैं जी, नेवर बिफोर। इसका मीनिंग क्या होता है, ये कब यूज करना बिफोर, ये भी समझना आप लोग। इन तीन ही सेंटेंस से क्लियर करना आप लोगों को। I have never seen you in this office, एक सेंटेंस आया जी, I have never seen you in this office. जिस तरीके से नेवर यूज हुआ है उस तरीके से हमें समझना पड़ेगा कि जो ये कंसेप्ट है डियर, ये पास्ट प्लस प्रेजेंट का हो गया कि ना तो पास्ट में इस ऑफिस में देखा था ना ही प्रेजेंट में देख रहा है डियर। लेकिन जिस तरीके से सेंटेंस लिखा गया है इसका मतलब हमें पता लग रहा है कि ये दोनों बंदे साथ में खड़े हैं जी, ये बंदा यहाँ पे बंदा है और ये दोनों ऑफिस में ही है, और ये बंदा कह रहा है कि मैंने आज तक तेरे को इस ऑफिस में नहीं देखा, इसका मतलब आज तो खड़ा है ना ऑफिस में। हमें सिर्फ किसको निगेट करना है डियर, पास्ट को निगेट करना है जी, इसको निगेट करना है पास्ट को। तो ये बात समझना, जब हम नेवर वर्ड यूज करते हैं डियर तो ये निगेशन होता है, नेगेटिविटी होता है पास्ट प्लस प्रेजेंट के जी। लेकिन अगर आप लोगों को सिर्फ पास्ट को निगेट करना हो, प्रेजेंट को निगेट नहीं करना, तो नेवर के साथ क्या यूज करना पड़ेगा आप लोगों को, बिफोर यूज करना पड़ेगा। अब हमें सेंटेंस पढ़ के पता लग गया कि अभी तो ऑफिस में है ही, इसका मतलब ऑफिस में अब तो है, प्रेजेंट को निगेट नहीं करना कि आज से पहले नहीं देखा। पास्ट को अगर निगेट करना है तो हमें लास्ट में क्या यूज करना पड़ेगा डियर, बिफोर यूज करना पड़ेगा। बस ये समझाना था आप लोगों को।
ठीक है जी। I have never seen you in this office before. तो बिफोर कब यूज करना है कब यूज नहीं करना समझ में आ गया आप लोगों को। नेवर कहाँ यूज करते हैं, परफेक्ट में क्या मीनिंग हो वो समझ में आ गया डियर, और नेवर का यूज इंडेफिनिट में क्यों यूज करते हैं वो समझ में आएगा आप लोगों को, ठीक है। तो ये छोटा सा कंसेप्ट ध्यान रखना आप लोग। आगे बढ़ते हैं डियर। यस यस आगे फिर देखते हैं। एज इफ, एज इफ का मतलब मानो, both can not exist in harmony, मतलब ऐसा लग रहा है जिस तरीके से ये कैंपेन हो रहा है, एक हाइप क्रिएट हो गया कि दोनों को एग्जिस्ट हार्मनी में करते ही नहीं, मतलब या तो इंडिया होगा या, या भारत होगा, ऐसा नहीं कि इंडिया और भारत दोनों साथ में लेके चलेंगे हम लोग। ऐसा मान रहे कि जो इंडिया है वो वर्सेस बना दिया डियर भारत का जी, लेकिन ये तो बात गलत है डियर, ये मानने की बात है डियर जिस तरीके से बातें चल रही हैं डियर यहाँ पे, ठीक है जी। अब यहाँ पे क्या समझना, इन हार्मनी होता क्या है, जो ये इन प्रीपोजिशन होते हैं डियर, इनके बाद जनरली स्टेट्स यूज करते हैं हम लोग। स्टेट्स का मतलब राज्य नहीं है, स्टेट का मतलब अवस्थाएं, जैसे इन डेंजर, ठीक है, इन हार्मनी, ठीक है, इन स्लीप। तो ध्यान रखना जब भी कोई स्टेट को रेफर करना हो, खतरे में है, हार्मनी में है, नींद में है, ठीक है, कोमा में है, तो जब भी स्टेट को रेफर करना है तो पहली बात तो प्रीपोजिशन क्या लगेगी डियर, वहां पे इन लगेगी। बस ये बात समझानी थी आप लोगों को। गरीबी में है, ठीक, गुलामी में है, इन, इन पोवर्टी, ठीक है, पोवर्टी, इन स्लेवरी, तो बहुत सारे फ्रेज हो जाएंगे डियर ये। बस समझना क्या है कि स्टेट से पहले हमेशा प्रीपोजिशन क्या आएगी डियर, इन आएगी जी, ठीक है जी। पढ़ना स्टार्ट करते हैं। India according to this telling, India जो अगर ये जो बातें चल रही है इसके अकॉर्डिंग अगर देखें हम लोग, इज अ फॉरेन इम्पोजिशन, ये फॉरेन के द्वारा इंपोज किया गया नाम है, and hence unsuitable for national dignity, और ये क्या है, अनसुटेबल है नेशनल डिग्निटी, नेशनल की प्राइड के लिए जी, ठीक है। Bharat linked as it is to various ancient sources goes beyond the geographical and cultural landscape that constitutes the modern public of India. यहाँ पे कह रहे हैं कि जो भारत है, इंडिया को तो कह रहे हैं कि ये तो फॉरेन के लोगों ने इंपोज किया हम लोगों पे, ठीक है, हमारी नेशनल डिग्निटी के ये अनसुटेबल है जी, खिलाफ उसके जी, ठीक है। <clears throat> फिर क्या कह रहा है भारत जिसको लिंक किया गया एज इट इज हमारे जो वेरियस रिसोर्सेज हैं जो गोज बियॉन्ड द जियोग्राफिकल और कल्चरल लैंडस्केप, मतलब जो हमारी कल्चरल है उसके बियॉन्ड के बात कर रहे हैं और ज्योग्राफिकल और उसके लिए बियॉन्ड के बारे में बात कर रहा है। ऐसा नहीं कि ज्योग्राफी को बेस के और कल्चर के बेस पे हम लोगों को भारत नाम दिया गया, ये इससे परे की बात है जी। वो नाम जो कॉन्स्टिट्यूट करता है, इकट्ठा करता है किसको, मॉडर्न पब्लिक ऑफ इंडिया को जी, मॉडर्न रिपब्लिक ऑफ इंडिया को जी। वो नाम ऐसा है जो कल्चरल लैंडस्केप और ज्योग्राफिकल लैंडस्केप से पहले के, मतलब उससे परे के बारे में बात कर रहा है डियर, ऐसा नहीं किसी से लिंक्ड है ये, ठीक, बल्कि ये तो मॉडर्न पब्लिक ऑफ इंडिया कॉन्स्टिट्यूट करता है, इसके अंदर समाया हुआ है पूरा इंडिया जी, ठीक है जी। In that sense, in that sense का मतलब अगर इस सिचुएशन में है ऐसी तो क्या करेंगे हम लोग, both names are an outcome of India's national building journey.
अगर इस सेंस में बात करेंगे तो हमें पता है कि जो दोनों नाम है ना वो इंडिया की नेशनल बिल्डिंग जर्नी का ही एक पार्ट है जी। मतलब भारत के भारत अलग तरीके से नाम पड़ा भारत के नाम पर, इंडिया अलग तरीके से नाम पड़ा है जी। तो दोनों की अलग अलग जर्नी है dear. Laboring to tease out the foreign from the native in the expense of this nation that hosts a multitude of ethnic, linguistic and genetic diversity and that has been formed as a result of millennia of migration and cross currents of human interaction serve no purpose other than creating new flashpoint in the society. अच्छा बड़ा सेंटेंस है डियर, ठीक है। आज के बाद हम लोग क्या करेंगे, जनरली सब्जेक्ट और वर्ब को भी हाईलाइट करना स्टार्ट करेंगे जी, ठीक है। कई बार क्या होता है कि बच्चे जो बड़े सेंटेंस होते हैं उनको समझ नहीं पाते जी, ठीक है। थोड़ा हम लोग धीरे धीरे इंप्रूव करेंगे, धीरे धीरे हम लोग बहुत कुछ ऐड करेंगे इस सेशन में जी, क्योंकि ये जो सेशन रहने वाला है ना ये ऑल इन वन वाला सेशन रहेगा डियर आगे चल के जी, क्योंकि इसी में सब कुछ सीखेंगे, ग्रामर भी सीखेंगे, vocabulary भी सीखेंगे, रीडिंग भी सीखेंगे, कैसे पढ़ना है, कैसे मीनिंग निकालने हैं, कैसे कंटेक्स्ट बनाना है, सब चीज इस एक ही वीडियो में सीखना है। हम स्टार्ट करेंगे धीरे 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 इंप्रूव होता रहेगा डियर, ठीक है जी। यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है labouring to tease out. Labouring का मतलब मेहनत करना, हार्ड वर्क करना, पॉसिबल एफर्ट लगाना, क्या करने के लिए, टीज आउट। टीज आउट का मतलब हो गया कोई डिफिकल्ट सिचुएशन को सोल्व करना। जो आप डिफिकल्ट सिचुएशन को सोल्व करने में जो टाइम वेस्ट कर रहे हो, किसका difficult situation, the foreign from the native, labouring to tease out the foreign from the native in the expense of this nation. मतलब आप एक फॉरेन को क्या कर रहे हो, फॉरेन को मतलब इंडिया को बाहर निकालने की बात कर रहे हो, और द नेटिव का मतलब हो गया इंडिया में, इंडिया में भारत को रखने की बात कर रहे हो, in the expense of nation, कि हम इस, इस नेशन को एक बड़े तरीके से नाम दे रहे हैं, अखंड भारत का नाम दे रहे हैं, एक्सपेंस ऑफ दिस नेशन, ठीक है। दैट होस्ट, जो ये प्रेजेंट रहा है कब, अ मल्टीट्यूड ऑफ एथनिक, जो हमारे सांप्रदायिक हैं, लिंग्विस्टिक भाषा, भाषा भाषी चीजें हैं, और जेनेटिक डाइवर्सिटी, इन चीजों को समाई हुए है, तब हम अपने नेशन को एक्सपेंड करने की बात कर रहे हैं जी, और फॉरेन को बाहर निकालने की बात कर रहे हैं। And that has been formed, जो बनाया गया है as a result of millennia, thousand years के पीरियड के बाद, जहां पे माइग्रेशन हुई है, क्रॉस करंट हुए हैं। क्रॉस करंट का मतलब हो गया कि एक कंफ्लिक्टिंग सिचुएशंस हो, उस टाइम पे ये उन चीजों से बना है, किसमें, ह्यूमन इंटरेक्शन, अलग अलग इंटरेक्शन हुई है, सब no purpose other than creating new flash point in the society. कहने का मतलब जो इंडिया नाम है या भारत नाम है, ये अलग अलग क्या है, अलग अलग सेंस में नाम हुआ है। आप लोग जो एफर्ट लगा रहे हैं फॉरेन को बाहर निकालने का इंडिया से, वो क्या हो गया, इंडिया को बढ़ाने के लिए कर रहे हो आप ऐसा, ठीक है। मतलब वो इंडिया जिसने एथनिक, लिंग्विस्टिक, भाषी या जेनेटिक डिसऑर्डर, डाइवर्सिटी को क्या किया है, होस्ट किया है, प्रेजेंट रहा है, यहाँ पे वो जातीय दंगे हुए हैं, इन चीजों में उसने होस्ट किया, प्रेजेंट रहा उस टाइम पे ये। एंड हैज बीन फॉर्म्ड, और बना है बहुत सारी माइग्रेशन का मतलब यूरोप वाले बंदे आ गए, ठीक है, इटली वाले बंदे आ गए, फ्रांस वाले बंदे आ गए, इंग्लैंड वाले बंदे आ गए, इंटरेक्शन और क्रॉस करंट हुई है, कंफ्लिक्टिंग सिचुएशंस हुई हैं, कहीं पे दंगे हुए हैं, कहीं पे कोई चीज हुई है, ठीक है।
सर्व नो पर्पस, एक्चुअली में कोई फायदा नहीं होने वाले इन चीजों से, किसके द्वारा, बल्कि तो क्या करेगी, नई फ्लैश पॉइंट देगी सोसाइटी में। फ्लैश पॉइंट का मतलब वो दिक्कतें पैदा करेगी, ये कुछ अच्छा ही पैदा नहीं करेगी, सिंपल सी बात ये है, ठीक है जी। आगे देखते हैं, यहाँ पे कह रहे हैं दिस फार्सिकल हब। फार्सिकल का मतलब होता है जो हंसने लायक अजीब सा जो ये नॉइसी इन्वायरमेंट हो गया है, होस्टेड अपॉन द कंट्री, जो कंट्री को, कंट्री के ऊपर मतलब मंडरा रहा है, शुड हैव बीन अलाउड, इसको अलाउ कर देना चाहिए था कि टू डिसिपेट एंड रिसीड, इसको खत्म ही कर देना चाहिए था। जब पहली बार ये आया था भारत नाम रखने का, तभी खत्म कर देना चाहिए था इसको, ठीक है। But the knee jerk reaction, जो अन, जो अनप्लान्ड जो रिएक्शन आया है किसका, अपोजिशन का, गेव इट द ओरा, इसको और मतलब घी में तेल डालने वाली बात कर दी। अगर मान लो बंद करने की बात कर दी तो, लेकिन ओपोजिशन ने क्या किया, इसमें घी में तेल डाल दिया। Of fundamental identity questions before the nation, कि हमारी जो आइडेंटिटी है हमारे जो देश की, वो इंडिया नहीं है, भारत है, और इमोशन के साथ खेला है पूरी नेशन के साथ, ठीक है जी। जो आरएसएस है has been asking for privileging the use of Bharat over India for long, ये बहुत सालों से क्या है, बहुत लंबे टाइम से क्या है, इंडिया को हटाने की और भारत को यूज करने की मांग कर रहा है dear. But the opposition bloc decision to label itself India as an acronym also might have influenced BJP hurry in the naming exercise. ये कह रहा है कि जो, लेकिन हुआ क्या है, जो अपोजिशन ब्लॉक है, अपोजिशन ब्लॉक का जो डिसीजन है कि इसको इंडिया ही लेबल करना है, टैग करना है, इंडिया ही नाम रखे दे रहना है एज एन एक्रोनिम। एक्रोनिम का मतलब होगा कि किसी चीज को शॉर्ट फॉर्म होना डियर, ठीक है। ये हमारे बहुत सारी, अ, भाषीय, लिंग्विस्टिक और एथनिक चीजों को समाये हुए है, जो एक्रोनिम बना हमारा, ऑल्सो माइट हैव इन्फ्लुएंस्ड, इसने भी इन्फ्लुएंस किया होगा किसको, बीजेपी की हरी को इन द नेमिंग एक्सरसाइज, ठीक है। क्योंकि ऑब्वियसली बात है, पहले तो, अ, मान लिया अगर इनको डिसिपेट करते स्टार्टिंग में ही, तो ऑपोजिशन ने क्या कर दिया, घी में तेल डाल दिया डियर, ठीक है। घी में तेल डालने के बाद पूरे नेशन के बाद ये चल पड़ी। फिर ये जब इन्होंने देखा कि यार भारत को यूज करने की बात हो रही है तो आरएसएस भी आगे आ गया डियर। तो ये जो बातें हो रही डियर, ये माइट हैव इन्फ्लुएंस, शायद इन्होंने इन्फ्लुएंस किया है बीजेपी की हरी को कि ये जल्दी जल्द करे कि इसको एक्सरसाइज को जी, ये नेम नाम बदलने के साइज को जल्दी से इंप्लीमेंट करे जी, ठीक है जी। Far from demonstrating a nation strength and pride, मतलब नेशन की जो ताकत है, नेशन का जो गर्व है, जो इसकी जो इज्जत है, उसको दिखाने की बजाय उससे बहुत दूर की बात कर रहे हैं हम लोग, उसको, उसको नहीं दिखा रहा ये। The government name game undermine the confidence और सॉफ्ट पावर ऑफ नेशन, बल्कि ये क्या है, गवर्नमेंट अगर ये नाम बदलता रहेगा तो ये अंडरमाइन कर देगा, वीक कर देगा हमारे इंडिया कॉन्फिडेंस को और इस सॉफ्ट पावर को। सॉफ्ट पावर का मतलब जो हमारी बोलने की जो कला है, जो हमारे इमोशंस के जो, आ, एक दूसरे कनेक्शन है, उसको क्या कर देगा, ये वीक कर देगा फ्रेंड्स।
Bharat has been part of popular culture, political and cultural idioms, literature across many Indian languages. जो इन भारत है वो हमेशा हिस्सा बना रहा है पॉपुलर कल्चर का, political and cultural idioms, idioms का मतलब जो कहावतें होती है, जो बातचीत होती है डियर, ठीक है, और अपने लिटरेचर्स का बहुत सारी इंडियन लैंग्वेजेस में। सिमिलरली उसी तरीके से India is also used by millions within and outside the country. India को यूज किया जाता है बहुत सारे लाखों लोगों के द्वारा बाहर और अंदर हमारी कंट्री से, जो, जो इसकी प्रोग्रेस के लिए इच्छा रखते हैं, एफर्ट लगा रहे हैं डियर, ठीक है। It is possible that context and the consequences of these proper nouns might vary. हो सकता है कि ये, ये पॉसिबल है कि जो कॉन्टेक्स्ट है, कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं इन दोनों नामों, प्रॉपर नाउन्स के, प्रॉपर नाउन्स मतलब दोनों नामों की माइट वेरी, शायद वो वेरी कर सकती है कि इंडिया का नाम अलग तरीके से अलग सिचुएशन दिखा रहा है और भारत अलग सिचुएशन दिखा रहा है, but that is the very reason to desist from the attempting to impose the use of one and as of the other. But परंतु क्या है, that is the very reason, यही सिर्फ एक ओनली रीजन है। वेरी का मतलब यहाँ पे क्या होगा डियर, ओनली। ये समझना आप लोगों को कि द वेरी का मतलब होता है द ओनली, बस ये समझना आप लोगों को जी, ठीक है। द ओनली का मतलब द वेरी, कंफ्यूज मत होना जी, ठीक है जी। यार कि यही एक ओनली रीजन हो सकता है कि जो डेजिस्ट करे, आपको बचाए किससे, अटेम्प्टिंग, कि आप अटेम्प्ट ना कर पाओ कि एक नाम को दूसरे के बजाय यूज करो जी, एज आउट का मतलब साइड कर देना चाहिए उसको, ठीक है जी। कहने का मतलब है एक ही रीजन आपके पास हो सकता है, क्या, this is the only reason to desist, क्या कि आप लोग एक नाम को हटाकर दूसरा नाम ना रखो, क्योंकि कोई भी फायदा नहीं हो सकता। सिर्फ डिफरेंस क्या है कि कंटेक्स्ट और कॉन्स्टिट्यूएंसीज अलग-अलग हो सकती हैं, जरूरी नहीं कि वो भी हो, लेकिन क्या है, कोई भी ऐसा रीजन नहीं है कि आपके पास कि आप लोग एक नाम को हटाकर दूसरा नाम लगाएं, एक ओनली रीजन नहीं आपके पास ही, ठीक है जी। यहाँ पे क्या कह रहा है फिर, वेदर इट इज इंडिया और भारत, चाहे इंडिया हो चाहे भारत हो, the essence of the meaning that it conveys remain the same. चाहे इंडिया हो चाहे भारत हो, दोनों लोगों के, लोगों के लिए एक ही मीनिंग है, एक ही मीनिंग कन्वे करेगा फ्रेंड्स। द नीडलेस, की कोई जरूरत नहीं है जुक्स्टापोज का मतलब साइड में रखने की, एक दूसरे को क्लोज रखने की, of the two names should not affecting affect the bonding of inhabitants in the pursuit of a misplaced culture combat. कहने का मतलब जब आप लोग दोनों ब-, दोनों नामों को साथ साथ यूज कर रहे हो तो इसका कोई भी दिक्कत नहीं रहने वाली। आप इंडिया के साथ भारत यूज करने लग जाओ, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इंडिया को हटा के भारत यूज करोगे उसमें दिक्कत आ जाएगी जी, ठीक है जी। आ, ये क्या है, फिर मिसप्लेस कर दिया कल्चरल कॉम्बैट को, कॉम्बैट को आगे ले आ जाएगा जी, ठीक है, लड़ाई होने लग जाएगी, ठीक, दंगे होने लग जाएंगे। फिर क्या करें, let India and Bharat coexist as they have always been. तो इसलिए क्या है, इंडिया और भारत को एक साथ रहने दिया जाए जैसे वो आज तक रहे हैं जी, ठीक है जी। यहाँ पे क्या समझना आप लोगों को, लेट, लेट हमारी एक वर्ब होती है और ये इंपेरेटिव सेंटेंस है डियर। जब भी सेंटेंस की शुरुआत लेट से हो गया, वर्ब से होगी ना, पहली बात तो वर्ब से होगी तो इंपेरेटिव सेंटेंस होगा। अगर ये वर्ब लेट आ गई तो लेट के बाद एक वर्ब आती है डियर, जिसको बोलते हैं बेयर इन्फिनेटिव।
तो ध्यान रखना लेट के बाद जो भी वर्ब आएगी डियर हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी जी, ठीक है जी, ध्यान रखना। टू प्लस वी वन नहीं आएगी। Let India and Bharat to coexist नहीं, let India and Bharat coexist, ठीक है जी। तो हम लोगों ने पूरा EDITORIAL पढ़ लिया डियर। फंडा वही था कि कोई भी जरूरत नहीं है नाम बदलने की, कोई फायदा नहीं होने वाला, दोनों के शायद कंटेक्स्ट वेरी कर सकते हैं, लेकिन इतना ये कोई रीजन नहीं है कि आप लोग एक नाम को दूसरे नाम की बजाय इम्पोज करो जी, ठीक है जी। टोटली EDITORIAL में ये बात की गई है। अब EDITORIAL के बेस पे कुछ एमसीक्यूज रहेंगे फ्रेंड्स, जो आपको आंसर करने हैं, इसी EDITORIAL से आंसर बनेंगे, ठीक है, आपको पढ़ने हैं जी, ठीक है। तो आपके सामने first question we have is this. Question पढ़ना आप लोगों को और उसका आंसर करना है जी। क्वेश्चन है अकॉर्डिंग टू द पैसेज, पहली बात तो पैसेज के अकॉर्डिंग बताना लोगों को, ये जितने भी क्वेश्चन है ना इन्फ्रेंस बेस्ड है जी, ध्यान रखना। पहली बात तो इन्फ्रेंस का मतलब होगा आपको ऐसा नहीं डायरेक्ट क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा, बस आपको समझना पड़ेगा फ्रेंड्स वहां पे, ठीक है। Why has the use of the term India and Bharat become a contentious issue? Contentious का मतलब विवादास्पद, ठीक है जी, मतलब इंडिया को छोड़कर भारत को यूज करना कैसे विवादास्पद इशू बन गया जी, वो हमें बताना फ्रेंड्स यहाँ पे जी, ठीक है। पहले वाला both terms are considered foreign imposition, दोनों के दोनों टर्म फॉरेन इम्पोजिशन नहीं है। द राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है जो advocated the using Bharat exclusively, हो सकता है कि ये इसने एक्सक्लूसिवली बिल्कुल यूज किया था, होल्ड करके चलते हैं इसको। The opposition bloc instead on using India as an economy, India को यूज तो करने के लिए कह नहीं रहा अपोजिशन, वो तो कह रहा भारत यूज करो जी। The government believes that India undermines the nation confidence and soft power जी, नहीं बल्कि भारत को नाम रखना वो ऐसा कर पाएगा जी, इंडिया नहीं करेगा जी, इसलिए आंसर हमारा क्या बनेगा डियर, सेकंड वाला जी, ठीक है। मतलब ये कंटेंटियस इशू क्यों बन गया, क्योंकि राष्ट्रीय स्वयंसेवक ने खुद ने एडवोकेट किया इसको जी, ठीक है, कि भारत नाम रखना चाहिए जी, ठीक है, इसलिए ये विवादास्पद इशू बन गया जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, What is the main argument made against privileging the use of one term over the another? कि मेन आर्ग्यूमेंट क्या है जो बनाई गई, जो दी गई है कि आप लोगों को एक नाम के ऊपर दूसरा नाम नहीं रखना चाहिए, क्या आर्ग्यूमेंट दी गई है हमें बताना है, ठीक है। The use of one term is a foreign imposition, ये आर्ग्यूमेंट नहीं थी, ये तो बल्कि रीजन था ये इंडिया के बारे में बता रहा है, ठीक है। Both terms convey the same meaning, essence of meaning, yes, हो सकती है हमारी कि दोनों का मीनिंग सेम ही है तो क्यों टेंशन लेनी है, होल्ड करते हैं बस को। Bharat is more suitable for national dignity, ना यही बात नहीं है। India is linked to the various ancient resources, नहीं इंडिया नहीं है, एंशिएंट से तो भारत रिलेटेड है डियर, ठीक है जी। तो आंसर क्या बनेगा डियर, बी वाला जी, कि दोनों का दोनों जो मीनिंग है वो सेम एसेंस में कन्वे करते हैं, दोनों का मीनिंग सेम है, दोनों कंटेक्स्ट अलग अलग हो सकते हैं लेकिन अभी तक मीनिंग सेम ही आ रहा है दोनों का जी, ठीक है, सेम अपनी गुणवत्ता, सेम हमारी इंपॉर्टेंस दिखा रहे हैं जी। तो यही वो मेन आर्ग्यूमेंट दी गई है कि आप लोग क्यों रखने की जरूरत है जब एक नाम को दूसरे ऊपर, तो दोनों का मीनिंग ही सेम है, ठीक है। थर्ड वाला क्वेश्चन है, पढ़िए एक बार।
According to the passage, what impact does the government's naming exercise have on the nation confidence and soft power? कि क्या इम्पैक्ट हो सकता है गवर्नमेंट का नाम बदलने के एक्सरसाइज के नेशन की confidence और सॉफ्ट पावर पे जी। ये हम लोगों ने पढ़ा भी था डियर। स्ट्रेंथन नहीं करेगा डियर, ठीक है, इम्पैक्ट होगा जरूर, नो इम्पैक्ट नहीं होगा डियर। अंडरमाइन को वीक करेगा नेशनल confidence और सॉफ्ट पावर, ये हो सकता है कि उसको वीक कर देगा डियर, लीड्स नहीं करेगा डियर। आंसर क्या बनेगा? सी। बहुत ईजी क्वेश्चन था ये वाला तो। What does the passage suggest about the relationship between the terms India and Bharat? मतलब पैसेज के द्वारा हमें क्या पता लगता है कि दोनों में क्या रिलेशनशिप है इंडिया और भारत में, वो हमें बताना friends. They have always been use interchangeably, interchange करके यूज नहीं करते, एक साथ यूज करते हैं dear. India is a foreign term and while Bharat is native. India is a foreign term, Bharat is native. ये वो पैसेज सजेस्ट नहीं करता इन दोनों में रिलेशनशिप नहीं, ये रिलेशनशिप नहीं है जी। Both terms represent different aspect of nation identity. हाँ यस, हो सकता है कि जो दोनों है ना अलग अलग तरीके की आइडेंटिटी दिखाते हैं। ये दिखाता है हमारा इम्पोजिशन के जरिए और ये दिखाता हमारा एंशिएंट चीजों जी, ठीक है। The passage does not provide any, नहीं प्रोवाइड तो करता है डियर। आंसर क्या बनेगा डियर? सी वाला बनेगा जी, ठीक है जी। बहुत ईजी आंसर था ये वाला भी। फिफ्थ वाला देखिए, Why does the author, why does the author argue against attempting to impose the use of one term over the other? पहली बात तो कि ऑथर आर्ग्यूमेंट क्या करता है कि आपको इंपोज नहीं करना चाहिए, क्या आर्ग्यूमेंट देता है जी वहां पे, ठीक है। Because Bharat has been part of popular culture, Bharat part नहीं है ना। Because India is used by millions both within and outside the countries. ये कह रहा है कि ये आर्ग्यूमेंट ऑथर ने नहीं दी, ये तो बल्कि एक्चुअली में यूज किया जाता है कि इंडिया आज के टाइम पे मिलियंस लोग यूज करते हैं और इसके लिए वो प्रोग्रेस के लिए आगे बढ़ा भी रहे हैं जी, सोच भी रहे हैं। इंडिया मैटर नहीं करता, इंडिया नाम या भारत है, वो अपने देश के लिए कर रहे हैं फ्रेंड्स। ये भी आंसर नहीं बनेगा। Because the essence of meaning convey the both term is same, ये दिया आर्ग्यूमेंट जी, ठीक है, कि आपको नाम बदलने की जरूरत नहीं है कि आप इंपोज करो क्योंकि दोनों का मीनिंग सेम ही है डियर। आंसर क्या बनेगा? सी वाला जी। डी को भी देख लेते हैं एक बार। Because the government decision has already created a culture, government decision ही नहीं लिया डियर अभी तो, ठीक है जी। सिक्स क्वेश्चन है, What is the main point of contention between the government and the opposition regarding the use of India and Bharat? मतलब मेन क्या विवाद का विषय बन चुका है दोनों गवर्नमेंट के बीच में, अपोजिशन और बीजेपी के बीच में, इंडिया और भारत को लेकर जी। फर्स्ट वाला है government wants to discard the use of India entirely, नहीं डिस्कार्ड करने की नहीं, नहीं है, इनको रिप्लेस नाम बदलने की है जी, ठीक है। इन्होंने कहा कि हम लोग कई जगह कई ऑफिशियल कम्युनिकेशन में नाम यूज करेंगे जी, डिस्कार्ड करने की बात नहीं की गई। The opposition insist on using India, नहीं इंडिया यूज करने की बात नहीं कर रहा opposition. The opposition support the use of Bharat over India, ये हमारा अपोजिशन हो सकता है डियर कि मेन पॉइंट क्या है आर्ग्यूमेंट जो अपोजिशन ने दिया, अपोजिशन ने दिया कि हम लोग भारत को यूज करना चाह रहे हैं इंडिया के बजाय जी, ठीक है। आंसर बनेगा सी वाला जी। अच्छा क्वेश्चन डियर।
तो आज क्लास का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, तो एक बार पढ़िए और उसका आंसर कीजिए जी। According to the passage, what impact does the unnecessary juxtaposition of the two names have on society? कहने का मतलब होगा जब हम दोनों अननेसेसरी चीजों को एक साथ यूज कर रहे हैं तो इसका क्या इंपैक्ट होगा हमारी सोसाइटी के ऊपर जी। स्ट्रेंथन द बॉन्डिंग ऑफ इनहेबिटेंट, ये बात नहीं की गई कि ये इनहेबिटेंट की बॉन्डिंग को स्ट्रेंथ दे देगा, नहीं। It serves the purpose of nation building, ये भी बात नहीं कहीं पे की गई कि दोनों को साथ में यूज करने में आप सर्व करेंगे purpose. It creates new flash point in the society, yes ये हो सकता है कि इंपैक्ट, इंपैक्ट का मतलब नेगेटिव के बारे में बात कर रहा है जी, क्या असर पड़ेगा डियर उसका जी। इंपैक्ट पड़ेगा अगर हम दोनों को ऐसा करेंगे ना, अननेसेसरी जक्स्टापोज करेंगे, मतलब एक जगह इंडिया यूज करेंगे कहीं पर, कहीं पे भारत यूज करने लगेंगे, तो ये फ्लैश पॉइंट आ जाए, दिक्कतें पैदा करने वाला पॉइंट हो जाएगा डियर। ठीक, आंसर बनेगा सी वाला, प्रमोट नहीं करेगा डियर, तो सी वाला आंसर बनेगा। बहुत ईजी आज क्वेश्चन थे, आई होप कि आपको सबके सब ठीक होंगे, लेकिन फिर भी आप लोग कमेंट करना फ्रेंड्स कि आप लोग क्वेश्चन कितने ठीक कर पा रहे हो, कितने आप लोगों को कोई दिक्कत हो रही है, तो सभी कमेंट करनी है आपको फ्रेंड्स। ठीक है जी, तो आज की इस वीडियो हम इतना ही सीखते हैं, बाकी सीखेंगे नेक्स्ट क्लास में। अगर फिर भी आप लोग कोई सजेशन होता है किसी हमारी वीडियोस के बारे में तो यू कैन कमेंट, मैं रिप्लाई करूंगा फ्रेंड्स वहाँ पे। तो आज की इस वीडियो में इतना सीखना था फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।